अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ahsan Mahmood and welcome to Zaions. Last video में हमने CSS में Display Property की इन टाइप्स को स्टडी किया था, उसकी जो वैल्यूज़ हैं जिसमें कि हमने block, inline, inline block, inherit, initial और नन, इन वैल्यूज़ को स्टडी किया था Display Property की। आज की वीडियो में हम Display Property से ही कंटिन्यू करेंगे और उसकी फर्दर आगे ये नौ वैल्यूज़, पॉसिबल वैल्यूज़ को स्टडी करेंगे, जिसमें कि हम ये देखेंगे कि हम एक अपनी मर्जी का कस्टम Table किस तरह बना सकते हैं। हमने HTML fundamentals के सेक्शन में Table को प्रॉपरली स्टडी किया था, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप उसको पहले गो थ्रू कर लें अगर आपने ऑलरेडी नहीं किया हुआ, जिसमें कि हमने प्रॉपरली देखा था कि Table क्या होता है, उसका table हेडर क्या होता है, फुटर क्या होता है, बॉडी, Row, Column, इन सब चीज़ों को हमने अच्छे से स्टडी किया था। आज की वीडियो में हम ये स्टडी करेंगे कि HTML में वो जो Table के टैग्स हैं उनको अगर हम खुद चाहें तो मैनुअली कैसे बना सकते हैं CSS की मदद से। चलते हैं वीडियो की तरफ। मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लूँगा और साथ ही जो कोड हमने लास्ट टाइम यहाँ पे छोड़ा था उसको मैं कोड एडिटर में ओपन कर लूँगा, जिसमें कि हम लास्ट टाइम Display Properties को स्टडी करने के बाद मैंने आपको ये भी कुछ HTML invalidate HTML के मुतालिक बताया था कि पैराग्राफ टैग के अंदर अगर आप एक और पैराग्राफ टैग लिख देते हैं तो वो इनवैलिड HTML होती है। मैं इसे यहाँ से क्लियर कर लूँगा और यहाँ पर एक कमेंट दे दूँगा, table related CSS display properties. ये हम आज की वीडियो में कवर करेंगे। जो प्रॉपर्टीज हम इन the end cover कर रहे होंगे वो यहाँ पे मैं फाइनलाइज कर लेता हूँ डिस्प्ले, और यहाँ पे आप Table लिखेंगे तो आपको ये सारी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ Table रिलेटेड प्रॉपर्टीज और ये दसवीं भी दस Table रिलेटेड प्रॉपर्टीज हैं जिनको हम आज की वीडियो में स्टडी करेंगे। मैं इन सब को यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ ताकि हम बाद में उसे मार्क कर सकें। मैं इसे यहाँ पे जल्दी से कंप्लीट कर लूँगा और फिर हम कंटिन्यू। यहाँ पर मैंने इन सबको मेंशन कर दिया है। अब हम कंटिन्यू करेंगे और स्टार्ट करेंगे अपनी पहली प्रॉपर्टी से, Table.
यहाँ पे हम दो चीज़ों को साइड बाय साइड लेके जा रहे होंगे। मैं एक जो HTML में Table टैग है उसके थ्रू एक लेआउट बना रहा हूँ और दूसरा सेम लेआउट को हम रेप्लिकेट कर रहे होंगे कस्टम जो CSS है उसके थ्रू, ताकि हम दोनों को साइड बाय साइड दोनों के मकसद को देख सकें कि ओके HTML में ये वाला जो टैग है उसमें ये वाली CSS लग रही है और इस वजह से ये आउटपुट आ रही है। यहाँ पर मैं एक डिव ले लेता हूँ और उसमें बेसिकली इसको मैं चाहता हूँ कि ये Table की तरह बिहेव करे, लेकिन जैसे कि जब हम Table टैग को स्टडी भी कर रहे थे तब भी हमने देखा था कि ये सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चर करने के लिए होता है। मीन यहाँ पे मैं इसको एक क्लास दे दूंगा डॉट Table, सॉरी क्लास के साथ डॉट नहीं आएगा, वो CSS में आता है जब हम CSS में उस क्लास को एक्सेस कर रहे होते हैं। नेक्स्ट अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर सबसे पहले स्टार्ट करने के लिए मैं एक बेसिक स्ट्रक्चर यहाँ पे बना दूंगा ताकि हम फ्रंट एंड पे कुछ देख सकें ब्राउजर में। तो मैं स्टार्ट करूंगा यहाँ पर टी हेड से और उसमें एक Row और फाइनली उसमें एक टी एच। यहाँ पर मैं आईडी, नेम और ईमेल, ये तीन चीज़ें यहाँ पे मेंशन करूँगा। अब इस चीज़ को मैं यहाँ पर रेप्लिकेट करता हूँ। अभी के लिए मैं CSS कोई नहीं अप्लाई कर रहा, मैं सिर्फ और सिर्फ इतना स्ट्रक्चर दिखाना चाह रहा हूँ कि फ्रंट एंड पे यहाँ पे, क्योंकि इनको ऑटोमेटिक CSS अप्लाई हो रही है और वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। और यहाँ पे अभी सिर्फ मैंने क्लासेस दी हैं और कुछ CSS में कुछ भी मेंशन नहीं किया, तो इस वजह से ये डिफॉल्ट जो HTML div tags होते हैं उनकी तरह अभी बिहेव करेगा। यहाँ पे मैं इसी को करता हूँ, एक और डिव टैग ले लेता हूँ और उसको क्लास दूंगा टी हेड। उसके बाद मैं एक और डिव टैग ले लेता हूँ और उसे क्लास दूंगा टी आर। फिर मैं एक और डिव ले लेता हूँ और इसको क्लास दूंगा टी एच। और यहाँ पे मैं आईडी और इसको दो दफ़ा रिपीट करके नेम और ईमेल, इसे मैं सेव करूंगा और यहाँ पे ब्राउज़र में आके रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि जो ऊपर वाला सेक्शन है वो एज अ Table शो हो रहा है और नीचे वाला सिंपल, क्योंकि मैंने डिव्स को यूज किया और डिव को बाय डिफॉल्ट डिस्प्ले ब्लॉक लग रहा होता है, इस वजह से वो तीनों इंडिविजुअल लाइन में शो हो रहे हैं। कंटिन्यू करने से पहले मैं इनको बॉर्डर असाइन कर दूंगा, बॉर्डर वन और यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि बेसिकली जो Table था उसको जो बॉर्डर है, एक डैश्ड बॉर्डर, वो असाइन हो चुका है। अब मैं कंटिन्यू करूंगा और यहाँ पे CSS इंप्लीमेंट करूंगा। ये जो मैंने यहाँ पे मेंशन किया है Table, टी हेड, टी आर और टी एच, यहाँ तक हम CSS इंप्लीमेंट करेंगे और हम अपना आउटपुट रिजल्ट सेम बनाएंगे जिस तरह के यहाँ पे शो हो रहा है। कंटिन्यू करते हैं। मैं यहाँ पे कोड एडिटर में आ जाऊंगा और यहाँ से स्टाइल में आ जाऊंगा। अब सबसे पहले मैं इन चारों क्लासेस का अलहदा CSS सेक्शन डिफाइन कर दूंगा, Table, और इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर लूंगा और नाम चेंज कर दूंगा टी हेड, टी आर और टी एच। यहाँ पे अब Table के अंदर जो मुझे Display Property देनी है वो है डिस्प्ले Table. इसे मैं सेव करूंगा और साथ-साथ हम देखते जाएंगे कि क्या फर्क आ रहा है। रिफ्रेश, अभी आप देख सकते हैं कि कुछ फर्क नहीं आया। यहाँ पे मैं इंस्पेक्ट करके आपको दिखा दूंगा कि इस Table को भी यहाँ पे डिस्प्ले Table मिल रहा है। बाकी जो CSS की प्रॉपर्टीज हैं वो बाय डिफॉल्ट मिल रही हैं, उनको अभी हम नोट नहीं करेंगे। और यहाँ पे इस Table को भी डिस्प्ले Table मिल रहा है। बाय डिफॉल्ट इस डिव को डिस्प्ले ब्लॉक मिल रहा था जो कि हमने लास्ट स्टडी किया है, लेकिन अब क्योंकि हमने इसे ओवरराइट कर दिया तो अब इसे डिस्प्ले Table मिल रहा है। लेकिन इसके अंदर जो डिव्स हैं उनको अभी भी डिस्प्ले ब्लॉक ही मिल रहा है, तो हम अब उन्हें बेहतर करेंगे। कंटिन्यू करते हैं। टी हेड पे मैं दे दूंगा डिस्प्ले Table-header-group. ये बेसिकली इक्विवेलेंट है टी हेड के टैग की तरह। सेव, रिफ्रेश करते हैं तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसको जो मैंने असाइन किया है वही प्रॉपर्टी मिल रही है, और मैं इसको यहाँ से कंफर्म भी करवा दूंगा कि टी हेड को भी यही CSS की प्रॉपर्टी असाइन होती है। बाकी CSS की प्रॉपर्टीज को भी हम स्टडी नहीं करेंगे, वो जैसे जैसे आती जाएंगी हमारे कोर्स में तब तब हम स्टडी करते रहेंगे। कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टी आर जो है उसको Table Row की Display Property असाइन हो रही है, लेकिन हमारे पास जो टी आर है क्योंकि वो एक डिव है, उसको क्लास दी है टी आर की, इस वजह से वो अभी डिस्प्ले ब्लॉक पर ही है। मैं यहाँ पे आऊंगा और इसको कर दूंगा डिस्प्ले Table Row. ये बहुत आसान है, हमने जो जिस टैग की तरह इसको बिहेव करवाना चाह रहे हैं, जो CSS की प्रॉपर्टीज उस टैग को असाइन हो रही है, मेनली अभी सिर्फ डिस्प्ले और कोई CSS की प्रॉपर्टी नहीं, क्योंकि उसको और भी CSS की प्रॉपर्टीज लग रही है, लेकिन मेनली अभी सिर्फ हम इसका डिस्प्ले चेंज करना चाह रहे हैं कि जो इसकी लेआउट है वो इस तरह की शो हो, तो इस वजह से सिर्फ डिस्प्ले की प्रॉपर्टी जिस जिस एलिमेंट को जो असाइन हुई हुई है, हम उसी डिस्प्ले की प्रॉपर्टी को उसके रिस्पेक्टिव जो डिव क्लास एलिमेंट है उसको असाइन कर रहे हैं। ओके, इसमें अगर आपका कोई क्वेश्चन होगा या कोई चीज ना समझ आए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिएगा, मैं उसको दोबारा एक्सप्लेन कर दूंगा, और अगर मैंने अभी तक उसको एक्सप्लेन ना किया हुआ तो उसको शुरू से एक्सप्लेन कर दूंगा। यहाँ पे अब मैंने इसे Table Row कर दिया है, क्योंकि यहाँ पे मैंने कंफर्म किया था कि जो टी आर का टैग था उसको Table Row का Display Property असाइन हो रही थी। अभी आप देख सकते हैं कि ये टी आर क्लास के साथ जो डिव है उसको डिस्प्ले ब्लॉक मिल रहा है। मैं रिफ्रेश करूंगा तो अब ये Table Row पे चला गया। अभी सिर्फ एक चीज रह गई है जो कि ये टी एच है, उसको जैसे ही मैं जो उसकी Display Property प्रॉपर होनी चाहिए वो असाइन करूंगा तो इसकी काफी हद तक लेआउट आप देखेंगे कि इस तरह आ जाएगी। मूव फॉरवर्ड करते हैं। मैं यहाँ से पहले कंफर्म कर लूंगा कि इसको क्या साइन हो रहा है। मैंने इसको सिलेक्ट किया, यहाँ से मैंने देखा कि डिस्प्ले Table सेल असाइन हो रहा है। मैं यहाँ पर आ जाऊंगा और इसको डिस्प्ले Table सेल असाइन कर दूंगा। अब सेव करूंगा, जैसे ही मैं रिफ्रेश करूंगा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे करेक्ट हो गया। अब इसमें एक चीज की कमी है, क्योंकि जो टी एच है वो साथ में ना सिर्फ और सिर्फ डिस्प्ले दे रहा है, डिस्प्ले तो ऑब्वियसली उसको लग रहा है, मेन मैंने कहा भी ये कि हम इसको ही मेनली स्टडी करना चाह रहे हैं, लेकिन उसके अलावा जो टी एच है वो अपने फॉन्ट साइज को, सॉरी फॉन्ट वेट को बोल्ड भी सेट करता है। इसकी वजह से आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये थोड़ा सा बोल्ड है, यहाँ पे भी आप इसको कंफर्म कर सकते हैं। बाकियों को अभी हम नहीं देख रहे, ये दो प्रॉपर्टीज को अभी हम नहीं देख रहे। तो यहाँ पे मैं सिर्फ इसको बोल्ड कर दूंगा ताकि वो जो हमारा रिजल्ट है वो करेक्ट हो जाए। सेव, रिफ्रेश करते हैं तो अब आप देख सकते हैं कि ये काफी ज्यादा सिमिलर है। अभी बाकी सारा कुछ सेम हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये Table, अ, सेल्स की तरह बिहेव कर रहा है और Table हेड जो टी एच का टैग होता है उसकी तरह ये जो टेक्स्ट है वो बोल्ड भी है। जो एक चीज रह गई है वो है बॉर्डर। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक बॉर्डर, अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लूँ ताकि आपके लिए ज़रा इजी हो, तो अब आप देख सकते हैं कि एक जो बॉर्डर है वो पूरे Table के अराउंड है और एक सेकेंडरी बॉर्डर है जो कि आइटम, जो एक सेल है उसके अराउंड है।
तो इस जो बिहेवियर है उसको अचीव करने के लिए मैं यहाँ पे आऊँगा। सबसे पहले हम Table को बॉर्डर देंगे, तो उसके लिए बॉर्डर की जो प्रॉपर्टी हमने स्टडी की थी वन पिक्सल सॉलिड और ग्रे यहाँ पे मैं इंप्लीमेंट करूँगा। रिफ्रेश करते हैं तो अभी के लिए जो आउटर पार्ट है वो हमें अचीव हो चुका है। अब जो इनर पार्ट है उसको पहले हम अचीव करेंगे। मैं इस सेम लाइन को कॉपी करूंगा और यहाँ पर पेस्ट करूंगा, सेव, और यहाँ पे आके रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे आउटपुट आई है। कंटिन्यू करने से पहले जब भी कभी आपके पास कोड रिपीट हो रहा हो तो उसका कुछ बेटर तरीका हो सकता है। कोडिंग में, प्रोग्रामिंग में एक प्रिंसिपल है die, do not repeat yourself. Okay, कि जो आपने कोड लिखा है वो रिपीट नहीं होना चाहिए, कम से कम इतनी छोटी सी जगह में तो नहीं होना चाहिए। वैसे ओवरऑल ना हो तो वो बेस्ट केस होता है। अब इसका क्या तरीका क्या हो सकता है, हमें ये प्रॉपर्टी सेम इस एलिमेंट को भी चाहिए और इस एलिमेंट को भी। तो सिंपल सी बात है कि हम दोनों के सिलेक्टर को एक नया सिलेक्टर बनाएंगे जो कि दोनों को सिलेक्ट कर रहा होगा। ये एक नया CSS का रूल बना है जो दोनों elements को सिलेक्ट कर रहा है और जो कॉमन प्रॉपर्टी है वो वहां पे आ जाएगी। अब एक जगह पे मैंने लिखी है, रिफ्रेश करता हूँ एंड रिजल्ट सेम है। ये पहले से बेहतर कोड है। कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो एक चीज है वो ये है कि जो इनर सेल बॉर्डर है और जो मेन Table का बॉर्डर है उन दोनों के दरमियान कुछ स्पेसिंग है। उसके लिए CSS में हमारे पास प्रॉपर्टी है बॉर्डर स्पेसिंग। मैं वो प्रॉपर्टी यूज करूंगा और वो प्रॉपर्टी हमने सिर्फ और सिर्फ Table को देनी है और वो इम्प्लीमेंट भी मेनली Table पे होती है क्योंकि वो Table के सेल्स को उनके दरमियान स्पेसिंग ऐड करती है। तो यहाँ पे मैं बॉर्डर स्पेसिंग मैं पूरा लिख लूंगा ताकि मुझे सर्च ना करना पड़े, और एक पिक्सल दे के देखेंगे कि क्या इफेक्ट आता है। रिफ्रेश, अभी थोड़ा सा कम है तो मैं इसे दो पिक्सल करता हूँ। रिफ्रेश करते हैं तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफी हद तक सिमिलर रिजल्ट आ गया है। अब एक चीज की कमी रह गई है, वो ये है कि ये जो सेल आइटम्स हैं उनमें जो टैक्स है और बॉर्डर जो है वो सेपरेट है, उन दोनों के दरमियान थोड़ी सी स्पेस है। अगर आप गौर से देखें यहाँ पे तो आपको वो स्पेस नजर आएगी ये इन दोनों के दरमियान। तो आपको पता है कि कंटेंट और बॉर्डर के दरमियान जो स्पेसिंग होती है वो पैडिंग होती है। तो यहाँ पे हम पैडिंग यूज करेंगे इसके ऊपर।
पैडिंग, और मैं वन पिक्सल की पैडिंग को ऐड कर दूंगा। सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो एंड रिजल्ट है वो बिल्कुल सेम है और यहाँ पर ये बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम एंड रिजल्ट है। हम एक दफा कंफर्म कर लेंगे। यहाँ पे आए और यहाँ पर एक प्रॉपर्टी रह गई है बॉर्डर कोलैप्स की। ये प्रॉपर्टी बेसिकली क्या करती है, ये जो बॉर्डर स्पेसिंग की प्रॉपर्टी है ये तभी काम करेगी जब हम बॉर्डर कोलैप्स को सेपरेट पर सेट करेंगे। <laughs> तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं कि यहाँ पे तो हमने ऐसा कुछ नहीं किया, तो ये अभी हमारे लिए क्यों काम कर रही है? क्योंकि बाय डिफॉल्ट ये सेपरेट पर ही होती है। हम इसको अगर चाहें कभी तो सेट कर सकते हैं बॉर्डर कोलैप्स कोलैप्स पे कि वो आपस में मर्ज हो जाए। सेव करूंगा, रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि एंड रिजल्ट टोटली डिफरेंट हो गया। उसने क्या किया है, लेफ्ट और राइट वाले, टॉप और बॉटम वाले बॉर्डर को कोलैप्स कर दिया, जमा कर दिया। इस वजह से जब भी आपने बॉर्डर स्पेसिंग की प्रॉपर्टी को यूज करना हो और एंड रिजल्ट आपका सेम ना आ रहा हो या आ भी रहा हो और आप कंफर्म रखना चाहें कि इन फ्यूचर वो गलत ना हो जाए, तो आप बॉर्डर कोलैप्स को मैनुअली सेपरेट पे सेट कर दें। अगर ये सेपरेट पे सेट नहीं होगा, जैसे आपने अभी देखा, तो स्पेसिंग की प्रॉपर्टी काम नहीं करेगी। सेव करूंगा, रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि वो वापस काम करने लग पड़ी है। यहां तक हमने चार elements को या फिर चार CSS की प्रॉपर्टीज वैल्यूज को डिस्प्ले के लिए जो प्रॉपर्टी वैल्यूज हैं उनको स्टडी कर लिया। उसको मैं यहाँ पे सेपरेट कर लूंगा जिनको हम स्टडी कर चुके हैं, ताकि हम आगे कंटिन्यू कर सकें। ये और सिर्फ और सिर्फ एक और ये वाली, ओके, ये चार हम स्टडी कर चुके हैं। नेक्स्ट अब हम मूव ऑन करते हैं और अब हम लाइन वाइज चलते हैं। नेक्स्ट अब हम स्टडी करेंगे Table Caption की प्रॉपर्टी को। डिस्प्ले Table Caption ये बेसिकली आपको एबिलिटी प्रोवाइड करता है कि जो हमारे पास HTML में Caption का टैग होता है जो कि Table के अंदर ही यूज होता है, Table टैग के बाद अगर आप फौरन Caption का टैग यूज करेंगे तो ये इस Table की Caption शो करेगा या उसके लिए यूज किया जा सकता है। यहाँ पे मैं कर देता हूँ Table यूजिंग HTML tags.
ओके, और अब मैं चाहता हूं कि ये सेम जो Caption का जो डिव है जो कि यहाँ पे जो काम कर रही है वो सेम काम मैं यहाँ पे मैनुअली करना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं एक डिव इंट्रोड्यूस करवाऊंगा जिससे कि यहाँ पे मैं Caption की क्लास दे दूंगा। मैं वही क्लास दे रहा हूँ जो कि HTML टैग का नाम है, ताकि हम थोड़ी सी सिमिलैरिटी क्रिएट कर सकें। और यहाँ पे मैं कह दूंगा table using CSS property, display property. Okay, यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं। इसको मैं थोड़ा सा वापस ले आऊँगा जो साइज है वहाँ पे नॉर्मल साइज पे, और यहाँ से मैं थोड़ा सा जूम इन कर लूँगा। ओके, मैंने 200% पे जूम इन किया है। रिफ्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं कि ये जो Caption है ये प्रॉपरली जो HTML में डिफाइन है उस टैग का बिहेवियर उसके थ्रू काम कर रही है, उसकी तरह काम कर रही है। यहाँ पे जबकि मैंने जो Caption दी थी वो जो हेडर Row है उसके बाद शो हो रही है। हालांकि आप यहाँ से कंफर्म कर सकते हैं कि हेडर Row यहाँ पे है, वो डेफिनेटली उसके बाद आ रही है। तो इस वजह से यहाँ से आप इसका डिफरेंस चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आऊँगा CSS में इसकी क्लास को कॉपी करने के बाद डॉट, और इसको जो प्रॉपर्टी लग रही है Caption के टैग को वो है Table Caption. होपफुली आपने गेस कर लिया था। सेव, रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि जो एंड रिजल्ट है वो सेम हो गया है। एक अभी डिफरेंस है वो ये है कि यहाँ पे ये सेंटर लाइन है और यहाँ पे ये बेसिकली लेफ्ट लाइन है। होपफुली वो आपको ऑलरेडी पता होगा, हमने वो वाली CSS की प्रॉपर्टी स्टडी कर ली हुई है। मैं यहाँ पे आपको दिखा दूंगा वो प्रॉपर्टी जो हमने स्टडी की हुई है, वो है हमारे पास ये वाली प्रॉपर्टी टेक्स्ट अलाइन। तो इसको यूज करते हुए काइंडली इसे सेंटर अलाइन करें, वीडियो को पॉज करें और ये चैलेंज कंप्लीट करें। होपफुली आपने इसे ट्राई किया होगा। अब हम इसे मिलके कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे ये बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड था, text align centre, save, refresh करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसका रिजल्ट बिल्कुल सेम हो गया। इसी के साथ हमने इसे भी स्टडी कर लिया Table Caption को, उसे मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगा। ये हमारी पहले ही स्टडी हो चुकी है। नेक्स्ट अब हम स्टडी करेंगे Table Column, लेकिन उसके लिए हमें पहले स्टडी करनी पड़ेगी Table Column और Table Column group, ये दोनों साथ में ही स्टडी होंगी। तो नेक्स्ट अब हम स्टडी करेंगे इन दोनों प्रॉपर्टीज को।
Table column group और Table Column ये बेसिकली रिप्रेजेंट करते हैं जो हमारे पास HTML में टैग है कॉल ग्रुप और उसके बाद कॉल। और ये हमने जब Table को स्टडी कर रहे थे तब भी हमने स्टडी किया था, मैं यहाँ पे रिपीट भी कर देता हूँ। ये बेसिकली हम इसे यूज करते हैं किसी एक होल Column को स्टाइल करने के लिए। यहाँ पे मैंने इस Column को कॉल ग्रुप के अंदर हम कॉल के टैग को यूज करते हैं और उसमें फिर हम स्टाइलिंग इंप्लीमेंट करते हैं। आप इसको चाहें तो क्लास इंप्लीमेंट कर दें और क्लास में यहाँ पे इसको इंप्लीमेंट कर देता हूँ कॉल वन, यहाँ पे Table कॉल वन, ताकि हम उसे थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर सकें। और अब मैं यहाँ से इसे कॉपी करूँगा और यहाँ पे आके यहाँ पे इसका बैकग्राउंड कलर सेट कर दूंगा रेड। इससे क्या होगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने इस कॉल के टैग को कोई कॉल स्पैन ऐड नहीं किया कि ये कितने कॉलम्स पे अप्लाई होगा, तो ये बाय डिफॉल्ट सिर्फ एक Column पे, जो फर्स्ट Column है उस पे अप्लाई होगा। और इस प्रॉपर्टी को बेसिकली अगर आपने रिवाइज करना है तो HTML fundamentals में जब हम Table टैग को स्टडी कर रहे थे उसमें इसे डिटेल में हमने स्टडी किया था। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अब ब्राउजर में आके मैं इसे रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो फर्स्ट Column है उसका जो बैकग्राउंड कलर है वो यहाँ पे रेड सेट हो गया। यहाँ पे दूसरा शो करने के लिए कि अगर एक से ज्यादा Column को सिलेक्ट करना हो तो क्या करना है, यहाँ पे स्पैन की जो है बेसिकली एट्रीब्यूट उसको अप्लाई करेंगे और जितने कॉलम्स चाहें उतने की यहाँ पे वैल्यू दे देंगे। ऑब्वियसली अगर मैं यहाँ पे थ्री सेलेक्ट सेट कर दूंगा तो ये टेक्निकली तीन Column पर ही अप्लाई होगा, लेकिन यहाँ पे एक Column इसने ले लिया, ये फर्स्ट वन, बाकी बचे ही सिर्फ दो, तो अभी के लिए शो ये सिर्फ दो पे ही होगा। लेकिन जैसे ही मैं तीसरा अगर यहाँ पे ऐड करूंगा तो उस पर भी ये अप्लाई हो चुका होगा। टू, और इसको मैं यहाँ से रिपीट कर दूंगा टू के लिए लेट्स से ग्रीन। यहाँ पे आके रिफ्रेश करता हूँ तो ये, और उस बात को क्लियर करने के लिए कि मैं अगर एक और ऐड करूंगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे स्पैन को थ्री किया है और यहाँ पे मैं इसे एक्शंस कह देता हूँ और यहाँ पे आके रिफ्रेश करता हूँ तो उस पर अप्लाई ये हो जाएगा, लेकिन क्योंकि यहाँ पर है नहीं था इस वजह से वो दो पे ही अप्लाई होगा जितना इसको अवेलेबल है। यहाँ पे मैं इसको टू कर दूंगा ताकि वो प्रॉपरली पूरा फ्लो सही रहे। रिफ्रेश। अब ये जो चीज है हम यहाँ पर CSS के साथ इंप्लीमेंट करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आएंगे और बेसिकली मैं एक डिव लेके आऊँगा जिसे मैं कहूँगा कि ये डिव बिहेव करे इसकी तरह, कॉल ग्रुप की तरह, ओके। और उसमें मैं फिर एक डिव लेके आऊँगा जिससे कि मैं कहूँगा ये डिव बिहेव करे इसकी तरह। अब मैं सबसे पहले इसको बेसिकली वो असाइन कर दूंगा इनकी CSS dot call और इससे पहले कॉल ग्रुप, ओके। और इसे Display Property आ जाएगी, होपफुली आपने गेस कर लिया होगा, Table Column ग्रुप। और लास्टली इसे Display Property आएगी Table Column. ये हो गया। और अब मैं यहाँ पे आके अभी के लिए रिफ्रेश करूंगा तो कुछ नहीं होगा। अब मुझे बेसिकली नेक्स्ट काम करना पड़ेगा कि इसको CSS अप्लाई करनी पड़ेगी, जो भी CSS, जैसे कि मैं फिर इसे बैकग्राउंड भी देता हूँ और पर्पल पे सेट कर देता हूँ, सेव। और यहाँ पे आके मैं जब रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि इसने जो Column है उसके बैकग्राउंड कलर को पर्पल पे सेट कर दिया है। हमारे पास अभी ये वाला ऑप्शन नहीं है, जैसे कि ये कॉल टैग है उसमें स्पैन का ऑप्शन है जिसको अगर हमने टू पे सेट किया तो उसने दो कॉलम्स पे वो स्टाइल अप्लाई कर दिया। क्योंकि ये डिव एलिमेंट है इस वजह से हम यहाँ पे स्पैन ये वाला जो एट्रीब्यूट है इसको यूज नहीं कर सकते। सेव, रिफ्रेश, ये यहाँ पे अभी काम नहीं करेगा क्योंकि बेसिकली ये है इटसेल्फ डिव एलिमेंट ही, ये सिर्फ और सिर्फ CSS की वजह से उस तरह बिहेव कर रहा है कि ये कॉल टैग है, इस वजह से ये स्पैन का जो एट्रीब्यूट है ये इस पे काम नहीं करेगा। ये और अभी के लिए अगर आप चाहते हैं कि ये जो स्टाइलिंग है ये दो कॉलम्स पे अप्लाई हो या तीन पे, तो उसका सिंपल वर्क अराउंड ये है कि आप इसको उतनी दफा रिपीट कर लेंगे, कॉपी पेस्ट, रिफ्रेश करेंगे तो वो दो पे अप्लाई हो जाएगा। ये अभी के लिए इसका वर्क अराउंड है। इसको बेसिकली मैं पर्सनली स्टडी करूंगा और जैसे ही इसका प्रॉपर ऑफिशियल कोई वे मिल जाएगा मुझे तो मैं उसे वीडियो में इंक्लूड कर दूंगा। अभी कंटिन्यू करते हैं और नेक्स्ट हम स्टडी करेंगे, ये दो हमने स्टडी कर लिए, इन दोनों को यहाँ पे मेंशन कर देंगे। और नेक्स्ट अब हम स्टडी करेंगे, ये हमने पहले स्टडी कर लिया, अब हम स्टडी करेंगे पहले Table Row ग्रुप को क्योंकि ये इक्विवेलेंट है टी बॉडी के, और उसी के साथ हम स्टडी करेंगे अगेन Table सेल को क्योंकि इसी को यूज करते हैं और हम टी डी की जो फंक्शनैलिटी है उसको लेके आएंगे। तो नेक्स्ट अब हम स्टडी करेंगे Table टी बॉडी को और टी डी को।
कंटिन्यू करते हैं और यहाँ पे मैं इंट्रोड्यूस करवाऊंगा टी बॉडी। इसमें टी आर आ जाएगा और उसमें फिर टी डी आ जाएंगे जो Table डाटा सेल होते हैं। इनको मैं, क्योंकि मेरे पास टी Table हेडर सेल तीन है तो मैं यहाँ पे Table डाटा सेल भी तीन रखूंगा और वन एहसन नेम की जगह और ईमेल की जगह मैं बेसिकली अपनी ईमेल यहाँ पे मेंशन कर दूंगा। इसी डाटा को मैं यहाँ पे रिपीट कर दूंगा और टू Zaions और info at Zaions dot com save करेंगे और यहाँ पे आके रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं कि वो डाटा जो है वो प्रॉपरली यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो चुका है। अब मैं वापस आऊँगा और इस चीज़ को हम अचीव करने की कोशिश करेंगे कस्टम एचटीएमएल के साथ और CSS के साथ। यहाँ पे जहाँ पे टी हेड ख़त्म हो रहा है वहाँ पे मैं उसके नीचे एक डिव इंट्रोड्यूस करवाऊंगा और उसको मैं क्लास दे दूंगा टी बॉडी। इसमें बेसिकली मुझे टी रो चाहिए, टी आर, वो क्लास हमारे पास ऑलरेडी है टी आर की, और फाइनली हमें टी डी की क्लास चाहिए जो कि हमारे लिए अभी न्यू है, क्लास टी डी। इसको मैं कॉपी पेस्ट कर लूँगा और बेसिकली मैं यही डाटा कॉपी पेस्ट यहाँ से कर लूँगा ताकि मुझे दोबारा लिखना ना पड़े। वन एहसन और ईमेल, और इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर लूँगा और सिर्फ और सिर्फ डाटा चेंज कर दूंगा जो डाटा होना चाहिए। सेव करते हैं, यहाँ पे आके रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो टी आर था वो ठीक रहा है, ना हमारे पास टी बॉडी है और ना ही टी डी है। उसको अब हम करेक्ट करेंगे। यहाँ पे CSS में आ जाएंगे और मैं स्टार्ट करूंगा टी बॉडी से। इसको हमने डिस्प्ले देना है Table-row-group. ये बेसिकली इक्विवेलेंट है टी बॉडी के। टी बॉडी को ये असाइन होता है। कैसे मुझे पता है? एक तो ऑब्वियसली डॉक्यूमेंटेशन से, दूसरा आप खुद भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आके आप सिर्फ टी बॉडी को सिलेक्ट करें और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिस्प्ले की प्रॉपर्टी जो है वो Table-row-group पे है। अगर आपको यहाँ पे नजर ना आ रहा हो तो आप कंप्यूटेड के टैब में जाएं, मैं अभी स्टाइल के टैब में था, कंप्यूटेड के टैब में जाके वहां पे आप सर्च कर सकते हैं डिस्प्ले, वहां से कंफर्म हो जाएगा कि ये फाइनल प्रॉपर्टी है जो इसको इम्प्लीमेंट हो रही है। अभी हमने इसे सेव किया है, रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये उसने बेसिकली जो टी आर थे उसको इंडिविजुअल कर दिया है।
नेक्स्ट अब हम देंगे टी डी को स्टाइलिंग। उसके लिए हमारे पास डॉट टी डी और इसको हमने डिस्प्ले की प्रॉपर्टी देनी है table cell. लेकिन वहां पे जाके चेक करने से पहले एक अभी हमने बात की थी do not repeat yourself वाली। मैं अगर इसको देखूं तो ये सेम प्रॉपर्टी मुझे टी एच में भी चाहिए, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, मैंने अभी इसको एक्सप्लेन किया था, प्लीज वीडियो को पॉज करें। जो रूल था वो हमारा था do not repeat yourself, code में अपने आप को रिपीट नहीं करना, तो उसको हमने करेक्ट करना है। ये प्रॉपर्टी मुझे इसमें भी चाहिए और इसमें भी चाहिए। वीडियो को पॉज करें और इसको करेक्ट करें। होपफुली आपने इसे ट्राई किया होगा। अब हम इसे मिलके कंप्लीट करेंगे। बेसिकली मैं यहाँ पे इसी रूल को अभी के लिए अपडेट कर दूंगा क्योंकि मुझे टीडी का अभी कोई सेपरेट और रूल नहीं चाहिए। टी एच कॉमा उसमें यह आ गया और यहाँ से बेसिकली इसे रिमूव कर दूंगा। सेव, फॉर्मेट, सेव और यहाँ पे आके रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि ये एंड रिजल्ट बिल्कुल सेम हो गया है जो कि हमें रिक्वायर्ड था। एक चीज यहाँ पे रह गई है, वो ये है, मैं यहाँ से पहले बैकग्राउंड कलर को खत्म कर दूंगा क्योंकि अभी के लिए वो डिस्टर्ब कर रहा है, और उसको मैं इस तरह खत्म करूंगा कि यहाँ पे आके इस कोड को कमेंट कर दूंगा और ऊपर भी रिफ्रेश। अब एक चीज जो डिफरेंस होपफुली आपको नजर आ रहा होगा वो ये है कि यहाँ पर जो टी डी हैं, जो Table डाटा सेल्स हैं, उनके गिर्द बॉर्डर है, जबकि यहाँ पे वो खाली है। तो ये आपका होमवर्क है, आपने इनको कलेक्ट करना है। और अभी के लिए, आज के लिए हम इस वीडियो को यहाँ पे ही ख़त्म करेंगे क्योंकि ये काफ़ी लंबी हो चुकी है। बाकी जो हमारा एक तो इस जो इशू है ये वाला, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेक्ट करेंगे और उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे और Table फुटर उसको स्टडी करेंगे और इनलाइन Table उसको स्टडी करने के बाद इस जो Table प्रॉपर्टीज की वैल्यूज हैं डिस्प्ले में Table प्रॉपर्टीज की वैल्यूज, उनको प्रॉपरली फाइनलाइज करेंगे। ये थी आज की वीडियो। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में उसको मेंशन करें, मैं उसका जवाब दूंगा। नेक्स्ट वीडियो तक आपका एक छोटा सा होमवर्क है, वो ये है कि आपने बेसिकली ये जो यहाँ पे रिजल्ट है इनके अगेंस्ट बॉर्डर आ रहा है, यहाँ पे नहीं आ रहा, इसको करेक्ट करके लाना है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसे मिलकर भी करेक्ट करेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
Don't forget to like this video and also subscribe to my channel.